कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रनीती शिंदे की शादी की अफवाहें फिर से जोर पकड रही है। 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रनीती ने सोलापुर लोकसभा सीट से जीत हासिल की और बीजेपी उमीदवार राम विठल सत्पुते को हराया। वह इस सीट से चुनी जाने वाली पहली महिला सांसद है। सुशील कुमार शिंदे ने सक्रिय राजनीती से सन्यास ले लिया है और अपनी सियासी विरासत बेटी प्रनीती को सौप दी है। प्रनीती का राजनीतिक सफर उनके NGO जैजुई से शुरू हुआ था। प्रनीती शिंदे ने 2009 में पहली बार सोलापुर सिटी सेंट्रल से विधायक का चुनाव जीता। इसके बाद 2004 और 2019 के चुनावों में भी जीत दर्ज कर उन्होंने हैट्रिक लगाई। प्रनीती का जन्म 9 दिसंबर 1980 को हुआ। उन्होंने 2001 में मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलिज से ग्रेजुएशन किया फिर मुंबई युनिवर्सिटी के गवर्नमेंट लॉग कॉलिज से लेलबी की डिग्री हासिल की। प्रनीती शिंदे अपनी सामाजिक सेवाओं के लिए भी जानी जाती हैं। वह अपने NGO के माध्यम से लोगों की मदद करती हैं। जिससे उन्हें सोलापुर में जबर्दस समर्थन हासिल है। प्रनीती 2021 से महराश्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमिटी की कार्यकारी अध्यक्ष हैं। उन्हें कांग्रेस अध्यक्ष खडगे की नई टीम में भी जगह दी गई और कांग्रेस कार्य समिती में सदस्य बनाया गया।